दोस्तों, एक खबर अभी भी सुनी, जिसको सुन करके आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। दोस्तों, फरीदाबाद की रहने वाली महिला आरती मल्होत्रा के बेटे करीब छः महीने पहले फरवरी में आत्महत्या कर ली थी, लेकिन अब आरती अपने बेटे के लिए न्याय मांग रही हैं। आरती ने आरोप लगाया कि उनके बेटे को उसकी सेक्सुअलिटी के लिए स्कूल में परेशान किया जाता था। इसी की वजह से उनके बेटे की असामयिक और दुखद मौत हो गई। आरती का आरोप है कि अधिकारियों से शिकायत करने के बाद भी मामला ठप है। उन्होंने ह्यूमंस ऑफ बॉम्बे पर इस घटना का जिक्र किया। उन्होंने बताया कि कैसे उनके बेटे के साथियों ने उसे लगातार धमकाया, यहाँ तक कि उसके साथ यौन उत्पीड़न भी किया। आरती ने बताया कि उनका बेटा जब छठवीं क्लास में था उसे बुली किया जाता था। आरती ने बताया कि उनका बेटा कहता था कि क्लास में लड़के उसे छक्का कहकर बुलाते हैं। आरती ने बताया, मैंने अपने बेटे से कहा कि सब कुछ ठीक हो जाएगा। वह वॉलीबॉल खेलकर खुद को मर्द दिखाने की कोशिश करता, लेकिन यह सब उसके लिए नहीं था। वह आर्ट और म्यूजिक को पसंद करता था, इन्हीं से खुश होता था, लेकिन हर कदम पर उसका मजाक उड़ाया गया। आरती के मुताबिक जब उनका बेटा नौवीं कक्षा में पहुंचा, स्कूल में चीज़ें खराब हो गई। उसने अपनी मां को बताया कि उसकी कक्षा में लड़कों ने उसकी आंखों पर पट्टी बांध दी थी और उसके सारे कपड़े उतारने के लिए कहा था। मेरे बेटे को धमकाने व यौन उत्पीड़क बन गए थे। आरती ने बताया कि स्कूल ने कार्रवाई करने से इनकार कर दिया। इससे मुझे काफ़ी धक्का लगा। मैं कई थेरेपिस्ट के पास गई। वह डिप्रेशन में था। आर्ट से भी उसकी रुचि खत्म हो गई थी। दसवीं कक्षा में पढ़ाई करना उसका मुश्किल हो गया था। बोर्ड परीक्षा भी आने वाली थी। वह स्कूल जाने से भी डरने लगा था। आरती के मुताबिक उनके बेटे ने एक दिन कहा कि उसे नेल पेंट लगाना और गहने पहनना पसंद है। आरती ने उससे कहा कि तुम जो भी हो वो ही रहो। जब स्कूल परीक्षा के लिए खुले, उसने मुझे फ़ोन पर कहा वह परीक्षा नहीं देना चाहता। वह रोता जा रहा था। मैंने मैसेज कर उससे कहा कि कोई बात नहीं, परीक्षा छोड़ दो, लेकिन उसने जवाब नहीं दिया। आरती ने बताया कि एक घंटे बाद उनकी सोसाइटी से उन्हें फ़ोन आया, उनके बेटे ने कुछ कर लिया है। मैंने उसे अस्पताल ले जाने के लिए कहा। जब मैं वहां पहुंची वह मर चुका था। उसने पंद्रहवीं मंजिल से छलांग लगा दी थी। उसने अपने सुसाइड नोट में लिखा कि मैं सबसे अच्छी माँ हूँ। उसने मुझसे नई नौकरी खोजने के लिए भी कहा। दोस्तों, ये बहुत ही शॉकिंग न्यूज़ है। हम चाहेंगे आरती मल्होत्रा को जल्द से जल्द इंसाफ मिले और अगली बार से ऐसा और किसी के साथ ना हो। दोस्तों, अगर आप भी आरती मल्होत्रा को जस्टिस दिलाना चाहते हैं तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों।